नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला है बिहार पुलिस का, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आज का वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज का जो हमारा पेपर होगा ये आपका डायरेक्ट गेस किया गया है कि ये हमारा जो है क्वेश्चन डायरेक्ट बिहार पुलिस के एग्जाम में देखने को मिले। आप यहाँ पे देख सकते हैं बिहार पुलिस क्लास टेस्ट, यानी ये सब क्वेश्चन जो है क्लास में करवाया जा रहा है ताकि यहाँ से क्वेश्चन जो है डायरेक्ट आपको बिहार पुलिस के परीक्षा में देखने को मिले। तो आप इसको पूरा देखिएगा। अगर आप परीक्षा देने जा रहे हैं तो देखिए आपका हो सकता है एक या फिर सात या फिर पंद्रह अक्टूबर को एग्जाम हो, किसी भी तारीख में आपका एग्जाम हो, लेकिन अगर आप ये पेपर जरूर देख के जाइएगा। पूरा उम्मीद है कि यहाँ से क्वेश्चन जो है डायरेक्ट आपको एग्जाम में देखने को मिले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा पूरा है कि बिहार पुलिस क्लास टेस्ट, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं आज का पहला हमारा प्रश्न क्या है। देखिए पहला हमारा प्रश्न दोस्तों बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन 1833 के चार्टर अधिनियम के संदर्भ में गलत है। इसमें हम गलत बताना है, गलत क्या है। तो देखिए हमारा डी इसमें गलत हो जाएगा। इस, इसके तहत जो है छह नए पार्षद जोड़े, जिसे पार्षद जोड़े जिन्हें विधान पार्षद जो है कहा गया, ये हमारा दोस्तों गलत है। बाकी बंगाल के गवर्नर जनरल को जो है भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, सही है। विधिक परामर्श हेतु गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य को शामिल किया गया, सही है। इस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल को जो है संपूर्ण देश के लिए एक ही बजट तैयार करने का जो है अधिकार मिला है। तो आंसर आप अच्छे से याद रख सकते हैं, हमारा इसमें जो डी है गलत हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि संविधान सभा के सदस्यों के संबंध में कुल संख्या तीन सौ नवासी निश्चित की गई थी, जिनमें कौन कौन सही सुमिलित, यानी हमारा इसमें सही क्या है। तो देखिए उपयुक्त में से हमारा सभी दोस्तों सही हो जाएगा, यानी ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि की जो संख्या है दो सौ बानवे सही है, चीफ कमीशन क्षेत्रों के प्रतिनिधि की जो संख्या है चार सही है, देसी रियासतों के प्रतिनिधि की जो संख्या है तिरानवे सही, यानी तीनों हमारा जो है ऑप्शन सही दिया गया है। मिलान करके बताना है, तो चलिए इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं, क्या हमारा इसमें सही होगा। देखिए अगर हम बात करते हैं राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता की बात करते हैं राष्ट्रमंडल में, तो ये आपका हो जाएगा मई उन्नीस सौ उनचास। राष्ट्रीय ध्वज को जो अपनाया गया था ये अपनाया गया था बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। राष्ट्रीय गान को अपनाया गया था दोस्तों ये आपका 24 जनवरी 1950 में अपनाया गया था। संविधान सभा की जो अंतिम बैठक हुआ था दोस्तों ये आपका हुआ था 24 जनवरी 1950 में हुआ था। और पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा की जो स्थापना किया गया था ये कब हुआ था बताइएगा, तो ये हुआ था आपका 26 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल के संबंध में किसका मिलान जो है गलत है। एक तरफ विभाग दिया गया है, दूसरे तरफ हमारा मंत्री दिया गया है, तो क्या हमारा गलत है। देखिए अगर हम विधि की बात करते हैं तो जोगेंद्र नाथ मंडल ये हमारा गलत है। विधि आपको पता है बी आर अंबेडकर यहाँ पे होना चाहिए। बाकी जो श्रम है दोस्तों जगजीवन राम सही है। रक्षा की बात करते हैं तो बलदेव सिंह सही दिया गया है, और बाकी जो रेलवे है दोस्तों हमारा जान मथाई सही है।
नेक्स्ट है कि आठवीं अनुसूची के संदर्भ में कौन सा कथन जो है सही नहीं है, यानी कौन हमारा गलत है। देखिए मैथिली, संथाली, डोंगरी एवं बोडो को इक्यानवे संविधान संशोधन 2003 के तहत दोस्तों यहाँ पे जो है जोड़ा गया था, ये आपका पूरा गलत हो जाएगा। बाकी इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है, सही है, और मूल रूप से जो है आठवीं अनुसूची में 14 भाषा थी, ये भी सही है। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के तहत जो है सिंधी भाषा को जोड़ा गया है, सही है। कोंकणी, मणिपुरी तथा नेपाली को इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत जो है जोड़ा गया है, ये हमारा सही है, लेकिन डी हमारा दोस्तों यहाँ पे गलत उत्तर हो जाएगा। अब आपके मन में ये होता है कि जो हमारा ये गलत है तो सही क्या होगा। देखिए दोस्तों जो यहाँ पे सही होना चाहिए हमारा 92 यानी बानवे संविधान संशोधन, और ये आपको 2003 सही दिया गया है, लेकिन यहाँ पे जो है बानवे संविधान संशोधन जो है यहाँ पे होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट हमारा प्रश्न क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है कि किसका मिलान गलत है। इसमें हमको बताना है किसका मिलान गलत है। चलिए इसको देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का। तो देखिए जो दिया गया संघ एवं राज्य के बीच शक्तियों का जो विभाजन है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया, यही हमारा गलत हो जाएगा। देखिए इसका सही क्या होना चाहिए, कनाडा होना चाहिए, कनाडा। बाकी ऑस्ट्रेलिया से दोस्तों हमारा जो है समवर्ती सूची लिया गया है, ये आप अच्छे से याद रखेंगे। उच्चतम न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि संयुक्त राज्य अमेरिका सही है, संसदीय विशेषाधिकार ब्रिटेन सही है, और राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत सदस्य जो है आयरलैंड सही दिया गया है। किसका मिलान गलत है, राज्य और दूसरा तरफ हमारा जो है स्थापना वर्ष दिया गया है। देखिए अब बात करते हैं हम कि क्या हमारा गलत है, तो जो मेघालय दिया गया है, मेघालय का जो स्थापना है वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर, यह हमारा दोस्तों गलत हो जाएगा। उन्नीस सौ इकहत्तर में नहीं, यह आपका उन्नीस सौ बहत्तर में दोस्तों इसका स्थापना हुआ था, 1972 में। बाकी गोवा का उन्नीस सौ सतासी में स्थापना हुआ था, त्रिपुरा का उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था और नागालैंड का उन्नीस सौ तिरसठ में स्थापना हुआ था। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप कहीं शेयर करना चाहते हैं अपने दोस्तों में तो वहाँ पर भी आप शेयर कर दीजिए, ताकि और भी लोग इस वीडियो को देख के अपना रिवीजन कर पाएँ। मिलान करके आपको बताना है क्या हमारा इसमें मिलान सही है। तो देखिए दोस्तों, समता का अधिकार की बात करते हैं, यानी समानता का जो अधिकार है आपका हो जाएगा अनुच्छेद चौदह से अठारह। स्वतंत्रता का जो अधिकार है ये आपका हो जाएगा अनुच्छेद उन्नीस से बाईस। शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात करते हैं तो अनुच्छेद, एक सेकेंड, यहाँ पे कुछ मिस्टेक लग रहा है। हाँ देखिए, शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा अनुच्छेद तेईस से चौबीस। धार्मिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है दोस्तों ये आपको हो जाएगा अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस। और शिक्षा एवं संस्कृति का जो अधिकार है यह आपको हो जाएगा अनुच्छेद उनतीस से तीस। आंसर की बात करते हैं तो हमारा ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। किस रीट के द्वारा किसी भी अधीनस्थ न्यायालयों को यह निर्देश दिया जाता है कि वे अपने पास लंबित मुकदमों के न्याय निर्णय के लिए उसे वरिष्ठ न्यायालय को भेजें?
तो इसका आंसर हो जाएगा उत्प्रेषण, ऑप्शन नंबर। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसको आराम से देखिए और याद कर लीजिए। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 40 किस सिद्धांत पर आधारित है? ये कौन से सिद्धांत पर आधारित है? तो ये आपका हो जाएगा गांधीवादी सिद्धांत, गांधीवादी सिद्धांत हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने नीति निर्देशक सिद्धांतों को बैंक की सुविधा अनुसार दे उत्तर दिनांकित चेक कहा है? तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों के टी शाह। क्या हो जाएगा? K T Shah, option number D सही आंसर हो जाएगा। पर मिला लेते हैं, हमारा बारह नंबर प्रश्न जो है मिलाना है कि प्रधानमंत्रियों को उनके कार्यकाल के साथ जो है सुमेलित करके आपको बताना है। बारह नंबर देखिए, अगर हम बात करते हैं कि चौधरी चरण सिंह की बात करते हैं तो हो जाएगा हमारा उन्नीस सौ उन्यासी से अस्सी, और एच डी देवगौड़ा की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे। इंद्र कुमार गुजराल की बात करते हैं तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ संतानवे से अंठानवे, और चंद्रशेखर की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी से नब्बे हो जाएगा, और विश्वनाथ प्रताप सिंह की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ नब्बे से इक्यानवे। ऑप्शन नंबर हमारा बारह का ए सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? मानवाधिकार आयोग की जो स्थापना है ये आपका वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ है, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा जो है प्रदान किया गया है? संवैधानिक दर्जा, तो ये आपको हो जाएगा एक सौ दोवां संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें पंचायती राज संस्था नहीं है? पंचायती राज संस्था दोस्तों नहीं है तो पंद्रह का हो जाएगा नागालैंड में नहीं है, बाकी असम में है, केरल में है और त्रिपुरा में भी है। राज्य के विधान परिषद के सदस्य के यानी सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं। दोस्तों इसका उत्तर हमारा हो जाएगा एक बटा तीन, एक बटा तीन ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों से संबंधित प्रश्न पर कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन इसमें हमारा गलत है? देखिए, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का अवकाश ग्रहण करने की जो अधिकतम उम्र संख्या या फिर उम्र जो सीमा होता है पैंसठ वर्ष, यही हमारा गलत है। बाकी भारत का नागरिक हो सही है, कम से कम किसी उच्च न्यायालय में लगातार दस वर्ष तक जो है अधिवक्ता रहा हो और इन्हें राज्यपाल पद की जो है शपथ दिलाता है, यह भी हमारा सही है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक निम्नलिखित में से यानी निम्नलिखित का एक मित्र, गाइड एवं मार्गदर्शक होता है। तो ये आपका हो जाएगा लोक लेखा समिति, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन शामिल होते हैं? कौन शामिल होते हैं दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक और दो, यानी लोकसभा के सभी सदस्य हो जाएगा और राज्यसभा के निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य, यानी ऑप्शन नंबर हमारा ए सही हो जाएगा।
निम्न कथनों पर विचार करें और असत्य कथन का यहाँ पे चयन करके बताएं। तो देखिए स्थगन प्रस्ताव केवल विपक्षी दल के नेता ला सकते हैं, जो कि ये गलत है। देखिए यदि कोई संसद सदस्य साठ दिनों तक सदन में अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता जो है समाप्त हो सकती है, सही है। भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है लागू किया गया था, ये भी सही है। अध्यक्ष संसद सदस्य को अपनी मातृभाषा में सदन को संबोधित करने का आज्ञा अनुच्छेद 120 के तहत देता है। आगे की कोशिका का को, आ, कोशिका का अचल संपत्ति किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका उत्तर हमारा जो है इक्कीस का हो जाएगा protein, option number D. Granum पाया जाता है, अगर हम ग्रेनम की बात करते हैं तो क्लोरोप्लास्ट में, क्लोरोप्लास्ट ऑप्शन नंबर बी। केंद्रक के विभाजन को क्या कहते हैं? केंद्रक के विभाजन को दोस्तों हम कहते हैं साइटो साइटोके साइटोकिनेसिस कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? चौबीस का देखिए उत्तर हमारा हो जाएगा पेलेड कण जो है हमारा स्फीरोसोस, ये हमारा गलत है। बाकी कोशिका का पावर हाउस दोस्तों हमारा माइट, माइटोकॉन्ड्रिया सही है। सबसे बड़ा जो अंगक है दोस्तों लवक सही है। आत्महत्या की जो थैली है दोस्तों ये हमारा हो जाएगा लाइसोसोम, ये भी हमारा जो है सही दिया गया है। आगे हमारा प्रश्न है ट्वेंटी फाइव नंबर की आर्किड में विलोमन उत्तक पाया जाता है, आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा मूलों में, ऑप्शन नंबर बी। मृदु ऊतक का प्रमुख कार्य क्या है? देखिए अगर हम मृदु ऊतक की बात करते हैं तो भोज्य पदार्थों का संग्रह करना, भोज्य पदार्थों का संग्रह करना ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चालनी नालिका तथा सहकोशिका पाई जाती है, सहकोशिका पाई जाती है तो ये आपका फ्लोएम में, कहाँ पे? फ्लोएम में, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हिस्टामिन एक प्रकार का प्रोटीन है जो भाग लेती है, हिस्टामिन एक प्रकार का प्रोटीन है जो भाग लेती है तो एलर्जी प्रतिक्रियाओं में, एलर्जी प्रतिक्रियाओं में ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा कथन हमारा इसमें गलत है? देखिए वायरस में श्वसन की क्रिया जो है होती है, जो कि ये हमारा गलत है। बाकी सभी वायरस जो है परजीवी होते हैं, सही है। वायरस भोज्य पदार्थों के लिए जो है परपोषी पर निर्भर होते हैं, ये भी सही है। वायरस प्रोटीन और न्यूक्लिक, न्यूक्लिक एसिड से मिलकर जो है बने होते हैं, ये भी हमारा पॉइंट सही है। एड्स का कारण क्या है? अगर हम एड्स का कारण की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा टी फोर लिम्फोसाइट की कमी, टी फोर लिम्फोसाइट की कमी, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सही नहीं, यानी कौन सा विकल्प हमारा इसमें गलत है? अगर हम गलत की बात करते हैं दोस्तों थर्टी वन का, तो मिक्सो वायरस जो है प्लेग, यही हमारा गलत है। बाकी रूबी रूबीओला वायरस जो है हमारा खसरा सही है, वेरियोला वायरस जो है हमारा चेचक सही दिया गया है, और वेरिसेला वायरस जो है हमारा दोस्तों छोटी माता सही दिया गया है। युगलिना का प्रचलन अंग क्या है? अगर हम युगलिना का प्रचलन अंग की बात करते हैं तो इसका सही आंसर हमारा देखिए हो जाएगा बत्तीस नंबर का हो जाएगा flagella, flagella option number B.
एलर्जी के दौरान बनने वाले प्रतिरक्षियां हैं, प्रतिरक्षियां हैं बताइएगा। सही आंसर हमारा हो जाएगा थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, आईजीई ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही कथन हमारा कौन सा है उसी को आपको बताना है। देखिए शैवाल एक कोशिकीय होते हैं, सही है। शैवाल बहुकोशिकीय होते हैं, यानी आंसर हमारा जो है एक और दो दोनों सही है। विकास की दृष्टि से प्रथम स्थलीय पौधा कौन है जिनमें जाइलम तथा फ्लोएम ऊतक पाया जाता है? आंसर हो जाएगा pteridophyta, option number B pteridophyta. कपास किस कुल से संबंधित है? अगर हम कपास की बात करते हैं तो मालवेसी कुल से, मालवेसी कुल से दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। वेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? देखिए वेल के हृदय में दोस्तों जो चैम्बर की बात करते हैं तो ये चार चैम्बर होते हैं। कितने होते हैं? चार चैम्बर, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन एक मछली वर्ग का नहीं है? इनमें हमारा कौन सा मछली वर्ग का नहीं है? तो स्टार फिश नहीं है, बाकी पाइप फिश है, साफ फिश है और गिटार फिश, ये सब देखिए हमारा मछली संघ के अंतर्गत आते हैं। अगला है कि शीत निद्रा शब्द की परिभाषा क्या है? अगर हम शीत निद्रा की बात करते हैं तो कुछ जानवरों में सर्दियों के मौसम में कम उपापचय गतिविधि की स्थिति, ऑप्शन नंबर जो है हमारा दोस्तों उनतालीस का ए सही उत्तर हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण में पौधा किस गैस का जो है अवचूरण यानी अवचूषण अवचूषण करता है? बताइए चालीस का उत्तर क्या होगा? तो कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा दोस्तों, carbon dioxide option number A. निम्नलिखित में से कौन से वर्णक जो है प्रकाश संश्लेषण में सहायक होता है? प्रकाश संश्लेषण में दोस्तों जो है सहायक होता है, तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, जिसमें से क्लोरोफिल ए हो जाएगा, क्लोरोफिल बी हो जाएगा, उसके बाद जेंथोफिल हो जाएगा, चौथा हमारा है कैरोटोनाइट कैरेटो कैरोटीनाइट्रस, यानी सभी हमारा जो है सही हो जाएगा। पाचन क्रिया के उपरांत, अगर हम पाचन क्रिया के उपरांत की बात करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज, फ्रक्टोज तथा गैलेक्टोज नामक सरल शर्करा में बदल जाता है, सही है। वसा वसा वसी अम्ल तथा ग्लिसरॉल में परिवर्तन हो जाता है, सही है। प्रोटीन अमीनो अम्ल में परिवर्तन हो जाते हैं, ये भी हमारा, यानी आप बोल सकते हैं कि इनमें से सभी हमारा सही है। अमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? देखिए अमाशय में अगर एंजाइम की बात करते हैं तो यह आपको हो जाएगा पेप्सिन, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस कमी से पेलाग्रा पेलेग्रा रोग होता है? तो यह आपको हो जाएगा नियासिन, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे हो जाते हैं क्योंकि उसमें बहुल्य है क्या?
अगर हम बहुल्य की मात्रा की बात करते हैं तो एमाइलोज, एमाइलोज दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज जो है आवश्यक है? इनमें से कौन सा खनिज हमारा दोस्तों इसमें आवश्यक है? तो ये आपको हो जाएगा पोटेशियम। दोस्तों पोटेशियम इसका आंसर हो जाएगा। अगला कि हृदयी खांच पाया जाता है किसमें? तो ये आपको देखने को मिलता है बाएं फेफड़ा में। कहाँ पे? बाएं फेफड़ा में, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए आगे हमारा जो है 48 नंबर बोल रहा है कि टिड्डा, टिड्डा तथा तिलतट्टा में शोषण किसके द्वारा होता है? तो बताइए किसके द्वारा होता है? तो इसका देखिए सही आंसर जो है हमारा हो जाएगा ट्रेकिया के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? ट्रेकिया के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि त्रिदलीय कंपार्ट पाए जाते हैं जो, त्रिदलीय कंपार्ट दोस्तों पाए जाते हैं तो आपको हो जाएगा दाया आलिंद तथा निलय के बीच, ऑप्शन नंबर हमारा जो है 49 का ए हो जाएगा। नेफ्रॉन के किस भाग में ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलस अवस्थित रहता है? तो इसका सही आंसर की बात करते हैं तो ब्रोमेंस कैप्सूल में, ब्रोमेंस कैप्सूल में दोस्तों ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। यंग प्रत्यास्था गुणांक की एसआई मात्रा क्या है? आंसर हो जाएगा न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा सी सही हो जाएगा। ल्यूमेन किसका मात्रक है? अगर हम ल्यूमेन की बात करते हैं तो ये किसका मात्रक है? तो ये मात्रक आपका हो जाएगा ज्योति फ्लक्स का। किसका? ज्योति फ्लक्स का। ये आपका पूरा गेस पेपर है, पूरा एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। आप इसको पूरा देखिएगा, हो सके तो दो बार देखिएगा ताकि आपको क्वेश्चन याद हो जाए, ठीक है। देखना और याद करना दोनों अंतर है, ठीक है ना। रॉकेट के सिद्धांत पर कार्य करता है, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो न्यूटन की आ, तीसरा नियम यानी तृतीय नियम आप बोल सकते हैं। ऑप्शन जो है हमारा तिरपन का ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है व्युत्पन्न परिमाण नहीं है? व्युत्पन्न परिमाण दोस्तों नहीं है, परिमाण दोस्तों नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा द्रव्यमान दोस्तों नहीं है, बाकी घनत्व है, आयतन है और चाल है। गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान होता है, देखिए गुरुत्वाकर्षण नियतांक पूछ रहा है तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा 55 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 6.67 गुणे टेन के power minus eleven N M square प्रति के जी स्क्वायर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है 55 का सी हो जाएगा। आगे है कि किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? कब अधिक मालूम पड़ता है? तो ये पड़ता है दोस्तों जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो तब। ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। अगला एक लोटनी यानी लोटनिक स्थैतिक तथा सर्पी घर्षण के कारण बलों को व्यवस्थित किया जाए तो सही व्यवस्था होगी, सही व्यवस्था होगी बताइएगा। तो संतावन का उत्तर हमारा हो जाएगा लोटनिक सर्पी स्थैतिक, ऑप्शन नंबर हमारा देखिए संतावन का बी सही हो जाएगा। यदि अभिलंब, यदि अभिलंब बल दुगुना कर दिया जाए तो घर्षण गुणांक पे क्या असर पड़ेगा? घर्षण गुणांक पे क्या असर पड़ेगा? तो ये आपका दोस्तों समान रहेगा। क्या होगा? समान रहेगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला कि प्रक्षेप पथ का आकार होता है, प्रक्षेप पथ का आकार होता है, तो इसका सही उत्तर हमारा जो है 59 का हो जाएगा परवलयकार। दोस्तों परवलयकार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला कि क्षैतिज क्षैतिजतः क्षैतिजतः कुछ ऊंचाई पर जाते हुए एक बर्फ यानी बम बर, बम बरसक को पृथ्वी पर पृथ्वी पर किसी लक्ष्य पर बम मारने के लिए उसे बम तक यानी उसे बम तक गिराना चाहिए, उसे बम तब गिराना चाहिए। तो यह आपका हो जाएगा लक्ष्य के पीछे, यानी लक्ष्य के पीछे से, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारत के कितने राज्य या फिर संघ राज्य क्षेत्रों की दो दो से अधिक जो है अंतर्राज अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं। तो इसका सही आंसर हमारा जो है इकसठ का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए चार हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से या फिर क्षेत्रफल की दृष्टि में भारत के तीन बड़े राज्य कौन कौन से हैं? जो तीन बड़े राज्य हैं जिसमें से हमारा देखिए बासठ का हो जाएगा राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। जम्मू से श्रीनगर को जोड़ने वाले दर्रे कौन से हैं? दर्रा कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा बनिहाल दर्रा। दोस्तों बनिहाल दर्रा ऑप्शन नंबर बी। नीचे दिए गए पूर्वांचल, नीचे दिए गए पूर्वांचल पहाड़ियों पर विचार कीजिए तथा पश्चिमी से पूरब की ओर जो है लगाइए। तो देखिए 64 की बात करते हैं तो ऑप्शन दोस्तों हमारा जो है चौंसठ नंबर का हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। देखिए बोल रहा है कि डाफला पहले पे आएगा, फिर मीरी, फिर उसके बाद चौथा हमारा अबोर, पांचवा हमारा पटकाई और सॉरी पांचवें पे हमारा दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, आ, मिसमी आएगा, है ना। और पाँच, एक सेकेंड, हाँ पांचवें हमारा मिसमी आएगा। इसको फिर से देख लेते हैं हम सभी लोग अच्छे से, घबराइएगा नहीं, क्योंकि क्या होता है कि पांच ऑप्शन दिया है तो आगे पीछे हो सकता है। देखिए बोला कि नीचे दिए गए पूर्वांचल पहाड़ियों पर विचार कीजिए तथा पश्चिम से पूरब की ओर जो है लगाइए। अब इसको समझते हैं अच्छे तरीके से। आंसर तो हमारा यहाँ पे सी ही होगा। पहले भी हमारा देखिए डाफला आएगा, दूसरे पे हमारा जो है मीरी आएगा, तीसरे पे हमारा जो है अबोर आएगा, और फिर चौथे की बात करते हैं तो हमारा तो है चौथे पे हमारा मिसमी और पांचवें पे हमारा जो है पटकाई बुक, ठीक है, पटपाई बुक हो जाएगा। अगला कि बरेली श्रेणी का विस्तार निम्नलिखित में से किस राज्य में नहीं है? तो किस राज्य में दोस्तों नहीं है? तो त्रिपुरा में दोस्तों नहीं है, त्रिपुरा में नहीं है। बाकी असम में है, मणिपुर में है और नागालैंड में भी है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से गलत उत्तर का चयन करके बताइए। सिक्स छाछठ नंबर का। तो चार दोस्तों हमारे यानी उत्तरी हिमाद्री यानी उत्तरी सह्याद्री की सर्वोच्च शिखर कुंद्रे, जो कुद्रेमुख ही आपका नहीं है, बाकी केदारनाथ, बद्रीनाथ और हेमकुंड साहिब मध्य हिमालय के अंतर्गत आते हैं। शिवालिक के निचले भाग को तराई कहते हैं। छोटा नागपुर स्थित रांची का पठार जो है संप्रदाय मैदान का उदाहरण है। ये सब हमारा जो है सही है।
निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं, यानी कौन हमारा एक इसमें गलत है, गलत हमको बताना है। देखिए जो हमारा दिया गया है चूलिया स्वर्ण रेखा नदी, ये हमारा गलत है, तो क्या हमारा सही होना चाहिए? तो चंबल नदी, चंबल नदी दोस्तों। बाकी हमारा जो है कुचिकल जो है बारा बाराही नदी सही है, जोग या गरसपा जो है हमारा शरावती नदी सही है, और जो धुआंधार जो है हमारा नर्मदा नदी सही है। आगे है निम्नलिखित में से किस झील में वेलिंगटन द्वीप जो है स्थित है? वेलिंगटन द्वीप दोस्तों इसमें आपका स्थित है, बताइएगा क्या आंसर हमारा होगा। तो देखिए इसका सही आंसर जो है हमारा सिक्सटी एट की बात करते हैं, क्या होगा आंसर? देखिए हमारा अड़सठ नंबर का हो जाएगा दोस्तों, बेम्बनाथ झील हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। प्रायद्वीपीय नदियों की लंबाई के अनुसार घटते क्रम में सजाइए, घटते क्रम में सजाइए। तो उनहत्तर का देखिए सही उत्तर हमारा जो है हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन चार। गोदावरी हो जाएगा, कृष्णा हो जाएगा, नर्मदा हो जाएगा और महानदी हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है ऐश्वर्य नहीं बनाती है? देखिए ऐश्वर्य दोस्तों नहीं बनाती है, तो महानदी दोस्तों ऐश्वर्य नहीं बनाती है, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा होती है, शीत ऋतु में दोस्तों वर्षा होती है तो पश्चिमी विक्षोभ से, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से हैं? अगर हम सामान्य महीने की बात करते हैं तो देखिए 71 का दोस्तों हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मार्च अप्रैल हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? एक सेकेंड, यहाँ पे कुछ, हाँ मार्च अप्रैल नहीं होगा। यहाँ पे देखिए क्या होता है कि कभी-कभी होता है कि आंसर मिस्टेक दिया होता है, टाइप एरर होता है, तो आप उसके लिए टेंशन नहीं लिए, जहाँ पे हमको समझ में आएगा आपको हम आंसर बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया कि तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से होते हैं, तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा आपका नवंबर दिसंबर होगा, नवंबर दिसंबर, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय मृदाओं में जिस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है वह आपका कौन सा है? तो इसका सही आंसर हमारा जो है तिहत्तर को हो जाएगा जस्ता, ऑप्शन नंबर डी। अगला कि तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने हेतु निम्नलिखित में से किसका उपयोग जो है किया जा सकता है? किसका उपयोग यहाँ पे दोस्तों होता है उपयोग? तो ये आपका लाइम का होता है। किसका होता है? लाइम का, ऑप्शन नंबर ए। स्वतः स्वतः जुताई वाली मिट्टी कौन सी है? स्वतः जुताई वाली मिट्टी हमारी कौन सी है? तो 75 का आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर दोस्तों सी हो जाएगा, कैल्शियम। एक सेकंड, यहाँ पे मैंने ऊपर आंसर कर दिया है। इसका आंसर हमारा दोस्तों जो है काली मिट्टी दोस्तों जुताई वाली मिट्टी सबसे अच्छी जो है मानी जाती है। आंसर हमारे यहाँ पे सी हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के विषय में किसने कहा था कि यह राष्ट्रीय विद्रोह नहीं था क्योंकि इस समय तक भारत में राष्ट्रवाद का विकास नहीं हुआ था?
तो पंडित नेहरू हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा ए सही आंसर हो जाएगा। अगला कि अठारह सौ सत्तावन द ग्रेट रिवॉल्ट पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये आपके हो जाएंगे दोस्तों Ashok Mehta, option number B. Brahmo Samaj में पहली बार विभाजन जो है कब हुआ था? ब्रह्म समाज, तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा अठारह सौ छाछठ में, option number C. Swami Dayanand Saraswati का निधन कब और कहाँ पे हुआ था? तो दोस्तों कब और कहाँ पे हुआ था? तो ये आपका हो जाएगा अठारह सौ तिरासी में हुआ था और राजस्थान में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी। अगला है गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया गया था दोस्तों स्वामी श्रद्धानंद हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए। दलित जाति के लोगों को मंदिर में प्रवेश दिलाने हेतु किस आंदोलन को जो है आयोजित किया गया था? तो सही आंसर हमारा हो जाएगा वायकोम आंदोलन या फिर वायकोम सत्याग्रह बोल सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए। अगला है कि रहनुमाई जो कि माजदायन सभा से निम्न में से कौन संबंधित है? तो कौन संबंधित है दोस्तों? तो आपका दादा भाई नौरोजी, एस एस बंगाली और आर के कामा, यानी आंसर हमारा जो है उपयुक्त सभी हो जाएगा। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कुल कितने प्रस्ताव पारित किए गए थे? तो पारित की बात करते हैं तो नौ प्रस्ताव जो है पारित हुए थे। कांग्रेस के किस अधिवेशन के दौरान कादम्बिनी गांगुली ने कांग्रेस के मंच से कांग्रेस को जो है संबोधित किया है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा छठा, अठारह सौ नब्बे जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि किसने किसने कांग्रेस सम्मेलनों को तीन दिनों का जो है तमाशा कहा था? तीन दिनों का दोस्तों तमाशा कहा था तो Ashwini Kumar Dutt, Ashwini Kumar Dutt option number B. Home Rule League आंदोलन के प्रथम सचिव कौन थे? सचिव पूछ रहा है दोस्तों, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा N C Kelkar, N C Kelkar option number B. Montagu घोषणा कब प्रकाशित हुआ है? तो ये जो आपका प्रकाशित की बात करते हैं तो जुलाई में हुआ था उन्नीस सौ अठारह में, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। गांधी जी पहली बार जेल जो है कब गए थे? जेल, तो ये जेल गए थे दोस्तों उन्नीस सौ आठ में गए थे, वर्ष उन्नीस सौ आठ में। गांधी जी ने फिरोज शाह मेहता की तुलना किससे किया था? तो अगर हम तुलना की बात करते हैं तो आपका उत्तर हमारा हो जाएगा हिमालय से, ऑप्शन नंबर बी। किसने कहा कि भारतीय संस्कृति न तो पूरी तरह हिंदू है और न ही इस्लामी और न ही कोई और संस्कृति, यह किसका समन्वय है? तो ये जो आपका समन्वय है दोस्तों महात्मा गांधी जी का है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। हंटर आयोग में निम्न में से कौन भारतीय सदस्य सम्मिलित है थे? तो उपयुक्त सभी, जिसमें से चिमन लाल सीतलवाड़ा सीतलवाड़, उसके बाद साह, साहबजादा सुल्तान अहमद और जगत नारायण। सरदार उधम सिंह ने लंदन के जो कि कैक्सटन हॉल में जनरल डायर की गोली मारकर हत्या कब किया गया था? तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा बानवे का ऑप्शन नंबर ए, तेरह मार्च उन्नीस सौ चालीस में। निम्न में से कौन कांग्रेस द्वारा चलाए जाने वाले असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे? तो कौन सहमत नहीं थे दोस्तों? तो आंसर हो जाएगा मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट और बिपिन चंद्रपाल, यानी आंसर नंबर डी। अगला कि सदाकत आश्रम की स्थापना के लिए किसने जमीन जो है दान किया था?
तो खैरुल मियाँ। सविनय अवज्ञा आंदोलन का जो नेतृत्व है गुजरात में किसने किया था? नेतृत्व दोस्तों ये आपको हो जाएगा Abul Kalam Azad, Abul Kalam Azad option number B. अगला है कि कारो बापू के नाम से किसे जाना जाता था जाता था कारो बापू? तो इसका सही उत्तर हमारा आप अच्छे से याद रखेंगे दोस्तों हो जाएगा Giripad Chaudhary, Giripad Chaudhary option number A. उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में प्रांतीय विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या था? चुनाव चिन्ह की बात कर रहा है तो संतानवे का उत्तर हमारा हो जाएगा पीला बक्सा, पीला बक्सा ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन सुमिलित नहीं यानी कौन हमारा इसमें गलत है? तो अंठानवे का देखिए हमारा जो दिया गया है अगस्त संकल्प महात्मा गांधी उन्नीस सौ चालीस, ये गलत है, यह दोस्तों आपका उन्नीस सौ जो है बयालीस होना चाहिए। बाकी अगस्त घोषणा जो है माउंटेग्यू उन्नीस सौ सत्रह अठारह, अगस्त प्रस्ताव जो है लॉर्ड लिनलिथगो जो है उन्नीस सौ चालीस और प्रत्यक्ष कार्यवाही जो है एम ए जिन्ना जो है उन्नीस सौ छियालीस सही है। महात्मा गांधी के द्वारा मंदिर प्रवेश दिवस कब मनाया गया था? तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा आठ जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस, ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा जो है तैंतीस नाइन्टी नाइन का ए हो जाएगा। भारत ने फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना निम्न स्थानों में से कहाँ पर लगाया? तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा सूरत में। अब आप बोलेंगे कि सर इसमें मैथ्स नहीं है, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया ये आपका गेस क्वेश्चन पेपर है, यहाँ से जो है प्रश्न जो है एग्जाम में आने का चांस है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप दो से तीन बार देखिए ताकि आप यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन याद कर जाएं। चलिए आज के लिए यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं। नए वीडियो बहुत जल्द आए आने वाला है आप सभी लोग का।